दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस साल आई एक फिल्म radhe shyam की। कहानी के शुरू में हमें एक गुरु जी दिखते हैं जिनका नाम प्रमहांशा है। वो एक ज्योतिष आचार्य हैं और इनका शिष्य है इस फिल्म का हीरो विक्रम आदित्य। तो एक दिन गुरु जी विक्रम आदित्य से कहते हैं कि कोई भी ज्योतिष ज्ञान या विज्ञान 100% सही नहीं होते, इनमें 1 से 2% का अभाव रहता है। लेकिन इस बात पर विक्रम आदित्य एग्री नहीं करता है क्योंकि वो भी एक ज्योतिष आचार्य है और इसने आज तक जितनी भी भविष्यवाणी की है वो एकदम सच्ची साबित हुई है। इसने देश के प्रधानमंत्री से लेकर बड़े-बड़े बिजनेसमैन और कई सारे लोगों की भविष्यवाणी की है जो 100% सही साबित हुई है। कट टू कहानी अब रोम, इटली में शिफ्ट होती है जहां विक्रम आदित्य रहता है। यहाँ हमें पता चलता है कि विक्रम आदित्य जो सबके हाथ की रेखाएं देखकर इनका भविष्य बताता है, इसके खुद ही हाथों में इश्क और शादी की रेखाएं नहीं हैं। विक्रम आदित्य ने अपने पास एक डायरी रखी हुई है जिसमें इसके साथ आगे क्या-क्या होगा वो लिखा होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि विक्रम आदित्य को ट्रेन में एक लड़की मिलती है जो कि फिल्म की हीरोइन है, प्रेरणा, और इसे देखकर विक्रम आदित्य को प्यार वाली फीलिंग आने लगती है। हालांकि इसकी लकीरों में प्यार लिखा नहीं है पर फिर भी इसे होने लगता है। अब जाते वक्त विक्रम आदित्य इस लड़की से नाम पूछता है तो वो कहती है कि अगर किस्मत में लिखा हुआ तो अगली बार फिर मिलेंगे, तब नाम बता दूंगी। इसके बाद आनंद राजपूत नाम का एक बिजनेसमैन अपना हाथ विक्रम आदित्य को दिखाता है और जानना चाहता है कि वो बड़ा पॉलिटिशियन कब बनेगा, जिस पर विक्रम आदित्य हाथ देखकर बताता है कि वो कभी पॉलिटिशियन नहीं बन सकता। और इस बात पर आनंद के लोग इसे मारने आते हैं और विक्रम आदित्य भागता है और रास्ते में इसका एक्सीडेंट हो जाता है। इसके बाद जब विक्रम आदित्य हॉस्पिटल में जाता है तो ये वही हॉस्पिटल होता है जहाँ प्रेरणा काम करती है। यही हॉस्पिटल में दोनों की बातें होती हैं और विक्रम आदित्य प्रेरणा से कहता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और अगर तुम्हारी हाँ है तो कल सुबह मिलना। पर प्रेरणा अगले दिन अपनी कुलीग्स के साथ एक मेडिकल कैंप में चली जाती है जहां विक्रम आदित्य भी बारिश में इतनी दूर बाइक से आ जाता है। इतना एफर्ट देखकर प्रेरणा भी मान जाती है। कट टू इसके बाद हम देखते हैं कि विक्रम आदित्य और प्रेरणा ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं। तब एक अनजान आदमी विक्रम आदित्य से इसकी बेटी तारा का हाथ देखने के लिए कहता है, जिसे एक तीरंदाज बनना है। इसका हाथ देखकर विक्रम आदित्य कहता है कि तुम्हारा स्पोर्ट्स में कुछ नहीं होगा, तुम पढ़ाई पर ध्यान दो। ये बात तारा को पसंद नहीं आती। इसके बाद ट्रेन के बाकी लोग भी इसे इनका हाथ दिखने के लिए कहते हैं और एक साथ सब अपने हाथ इसके सामने कर देते हैं, जिससे परेशान होकर विक्रम आदित्य प्रेरणा के साथ अगले स्टेशन में उतर जाता है। और थोड़ी देर में इसे याद आता है कि ट्रेन में बाकी सब लोग जो हाथ दिखा रहे थे, इन सब की लाइफलाइन आधी थी और सब एक साथ हैं, मतलब ट्रेन का एक्सीडेंट होने वाला है।
वो भागकर ट्रेन को बचाने की कोशिश करता है पर वो नहीं बचा पाता और जब ये सब प्रेरणा टीवी पर देखती है तो इसे भी कंफर्म हो जाता है कि विक्रम आदित्य द्वारा की हुई भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती। इसके बाद वो खुद विक्रम आदित्य से अपना हाथ देखने को कहती है। तब विक्रम आदित्य बताता है कि तुम्हारी जीवन रेखा काफ़ी लंबी है और तुम बहुत जियोगी। पर तभी प्रेरणा के नाक से खून निकलने लगता है और इसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां बताया जाता है कि प्रेरणा के पास बहुत कम समय बचा है। पर विक्रम आदित्य कहता है कि इसकी भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती और प्रेरणा के केस में भी नहीं होगी। इसके बाद प्रेरणा थोड़ा मोटिवेट होती है और विक्रम आदित्य वहां से चला जाता है। तब प्रेरणा के चाचा जो कि डॉक्टर हैं वो प्रेरणा से कहते हैं कि तुम्हें प्रैक्टिकल होना होगा और रिपोर्ट्स में जो लिखा है इसके हिसाब से तुम्हारे पास बहुत कम दिन है। इसके बाद विक्रम आदित्य को गलत साबित करने के लिए प्रेरणा के चाचा कुछ मरे हुए लोगों के हाथ के निशान लेते हैं और विक्रम आदित्य से कहते हैं कि इनकी भविष्य के बारे में बताओ। प्रिंट्स देखने तक विक्रम आदित्य को नहीं पता होता कि जिनके प्रिंट्स वो देख रहा है वो ऑलरेडी मर चुके हैं, पर प्रिंट्स देखने के बाद वो सबके बारे में बता देता है कि ये सब मर चुके हैं और ये भी बताता है कि कौन कब मरा और कैसे इनकी मौत हुई। ये सब सुनकर प्रेरणा के चाचा भी विक्रम आदित्य को मान जाते हैं। ये सब सुनकर प्रेरणा खुश होती है और फिर रात में विक्रम आदित्य के घर जाती है अपने प्यार का इजहार करने। वहाँ प्रेरणा विक्रम आदित्य की माँ और दोस्त से मिलती है और विक्रम आदित्य के ना होने पर इसकी डायरी भी पढ़ लेती है, पर विक्रम आदित्य आते ही वो डायरी लेकर अपने पहने हुए कोट में डाल लेता है। कट टू अब प्रेरणा कहती है कि वो हमेशा इसके साथ रहना चाहती है, पर विक्रम आदित्य मना कर देता है और कहता है कि इसके हाथ में तो लव लाइन ही नहीं है और वैसे भी कुछ दिनों में वो वापस जाने वाला है और कभी लौट कर नहीं आएगा। इस पर प्रेरणा काफ़ी दुखी हो जाती है, लेकिन इस बीच विक्रम आदित्य का वो कोट प्रेरणा पहन लेती है जिसमें वो डायरी है। अगले सीन में हम देखते हैं कि विक्रम आदित्य अपने गुरुजी से मिलता है। इसके गुरुजी इसका हाथ देखकर इसे बताते हैं कि इसकी मौत जल्द ही होने वाली है और ये बात विक्रम आदित्य को भी पहले से ही मालूम थी, इसलिए इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तभी पैरेलली प्रेरणा भी विक्रम आदित्य की डायरी पढ़ती है, जहां इसे भी पता चल जाता है कि विक्रम आदित्य मरने वाला है। और इसी बीच प्रेरणा के चाचा आकर कहते हैं कि अब प्रेरणा का ऑपरेशन होगा जिसके बाद वो बच जाएगी, जिससे ये साबित होता है कि विक्रम आदित्य की भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती। इस बात से प्रेरणा और दुखी हो जाती है क्योंकि इसे कंफर्म हो जाता है कि वो बच जाएगी पर विक्रम आदित्य मर जाएगा। तब अगले सीन में विक्रम आदित्य लास्ट टाइम पर प्रेरणा को मिलने बुलाता है और दोनों डांस करते हैं। नेक्स्ट डे जब विक्रम आदित्य लंदन जा रहा होता है तब इसे अपने कोट में एक गिफ्ट मिलता है प्रेरणा का दिया हुआ, जिसमें लिखा था कि ट्वेंटी सिक्स के बाद इसको ओपन करना।
कट टू अब लंदन का सीन आता है, जहां रास्ते में विक्रम आदित्य को वही ट्रेन वाली लड़की तारा मिलती है जिसने एक्सीडेंट में अपना हाथ खो दिया था। तब वो कहती है, लो अब तो लकीरों के साथ मेरा पूरा हाथ भी चला गया, क्या अब भी मैं तीरंदाज नहीं बन सकती? नहीं, ऐसा नहीं होगा और मैं बन कर दिखाऊंगी। अगले सीन में विक्रम आदित्य की माँ के डांस के बाद वो गिफ्ट ओपन करता है जिसमें डायरी थी, जिसमें लिखा था कि प्रेरणा अब मरने जा रही है क्योंकि वो चाहती है कि विक्रम आदित्य की भविष्यवाणी गलत हो और वो मर जाए और विक्रम आदित्य जिए। इसके बाद प्रेरणा खुद अपना एक्सीडेंट करवा लेती है। इसके बाद इसको हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। विक्रम आदित्य रोम के लिए निकलता है पर इसे फ्लाइट नहीं मिलती। तब इसे समंदर के रास्ते शिप से जाना होता है, जहां इसे मालूम होता है कि इसकी मौत समंदर में ही लिखी है। फिर भी वो जाता है और रास्ते में समंदर में तूफान आ जाता है। सब सेफ्टी बोट लेकर चले जाते हैं पर विक्रम आदित्य वहीं रहता है और लास्ट में फिर कैप्टन इसे बचाता है और किसी तरह बचकर वो रोम प्रेरणा के पास पहुंच जाता है, जहां प्रेरणा की तबीयत ठीक होने के बाद दोनों शादी कर लेते हैं। और तब विक्रम आदित्य को अपने गुरुजी की बात याद आती है कि ज्योतिष हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता, एक परसेंट गलत होने की संभावना होती है। और लास्ट में हम देखते हैं कि तारा भी पैरालंपिक्स में मेडल जीत लेती है। इसी के साथ ये फिल्म यहीं ख़त्म हो जाती है।